आज आजमगर जिले के पुलिस कप्तान के कारियाले पर नियाय के लिए एक्यूती ने पहुँचकर संसेनी फैला दी जिले के ताना गंभी पुचेत की रहने वाली एक महिला ने आरोप लगाया है कि एक मुस्लिम लड़के ने उसे बहला फुसला कर शारीरिक संबंद बनाए और अब वो महिला च्छै महिने के गर्ब से है साथी महिला ने आरोप लगाया कि इवग जिसका नाम एहमद है उसे गर्ब गिराने के लिए वो बार बार धमकी दे रहा है इसी बात के शुकायत लेकर महिला पुलिस अधिक्षव कारियाले पर पहुची महिला के पास दो संताने हैं महिला ने कहा कि पती के मौत के बाद वो असहाय हो गई है महिला ने आरोप लगाया कि पडोसियों के हाँ आरोपी इवग का आना जाना था और पडोसियों के सहयोग से ही एहमद नामा की वक्त ने उसे अपने प्रेम जाल में फसा कर बार बार शारेरिक संबंद बनाता रहा जिससे वो गर्वोती हो गई महिला का रोप है कि अब वो उसे धमकी देता है उसने इसकी शिकायत अस्तानी थाने पर भी किया लेकिन सुनवाई ना होने पर पुलिस अधिक्षक कार्याले पहुचकर अपना दुखड़ा सुनाया इस पूरे प्रकरण के असली कहानी क्या है या पुलिस के जाज के बाद ही असपश्ट रूप से सामने आएगा गलत संभन बनाया कि हम जो होके रखोंगा जब बच्चा हो गया साथ मैना पेठ में तो वो बोला नहीं रखोंगा थाने क्या गई थी? में अगर थाने गई थी क्या कामना? वो लोग पैसा जमा कर दिये थे कुछ सुनवाई नहीं हुगा मैंना दॉप रखोजान को कि हमारे साथ गलत हुआ है एक अप्लिकेशन लिख दीजिये इसपी साहब को देना है हमने लिक दिया इसपी साहब से मिलवा दिया क्या हुआ हुआ पिरता के साथ एक मुस्लिम लड़का जो है काफी दिनों से लगबक सालों से उसके साथ जाता था जब गर्भ भठायर गया साथ महीने का तो अब कहरा है कि तुम गर्भ किरवा दो या मार डालो अब हमसे तुमसे मतलब नहीं है इसकी साब क्या है इसको मिलवाए तो इसकी साब ने आडर किया है आने पर इसकी सबी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सबी खबरों के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें